मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। आज के इस पार्ट में जो हम बात करने वाले हैं मध्यकालीन इतिहास की बात करेंगे और यहाँ से हम ये देखने का प्रयास करेंगे कि किस तरह के प्रश्न बनते हैं, उन प्रश्नों का फॉर्मेट क्या होना चाहिए। और आपको मैं बता दूं साथियों कि जो मध्यकालीन इतिहास है यहाँ से दो नंबर, चार नंबर और आठ नंबर के प्रश्न बनते हैं। और यहाँ के जो प्रिय जो टॉपिक है उसमें दिल्ली सल्तनत, विजयनगर, सूफी और मुगल साम्राज्य, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो मेरे प्यारे साथियों, किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि हौसले के तरकस में कोशिश का वो तीर जिंदा रख, हौसले के तरकस में कोशिश का वो तीर जिंदा रख, हार जाओ जिंदगी में चाहे सब कुछ लेकिन जीतने की उम्मीद जिंदा रख। तो मेरे प्यारे साथियों, जो हम बात करने वाले हैं आज इसी उम्मीद की कि भाई आप कैसे बेटर कर सकते हो, कैसे अच्छा कर सकते हो, उसी पर हम चर्चा करते हैं। और चलिए देखते हैं यहाँ पर कुछ प्रश्नों को। जैसे अगर यहाँ पर बात की जाए, पहले हम दो नंबर के प्रश्न की बात करेंगे, ठीक है ना। दो नंबर के प्रश्न की हम यहाँ पर बात करेंगे और दो नंबर का प्रश्न ये है, दिल्ली सल्तनत से है कि कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा स्थापत्य के क्षेत्र में क्या कंट्रीब्यूशन दिया, कौन सी उसकी महत्वपूर्ण इमारतें हैं। पूछना ये चाहता है, क्या पूछना चाह रहा है कि भाई स्थापत्य के क्षेत्र में यहाँ पर योगदान की चर्चा करना है। मैंने कहा आपसे जो मध्यकालीन इतिहास है, मध्यकालीन इतिहास और मध्यकालीन भारतीय जो इतिहास है, इस इतिहास में जो प्रश्न पूछता है वो मैंने कहा कि टू मार्क्स और फोर में और एट में इनसे पूछता है। और जो टॉपिक होते हैं यहाँ पर, जो इसके जो टॉपिक हैं, ठीक है ना, जो टॉपिक है यहाँ पर, चाहे वो दिल्ली सल्तनत हो, चाहे वो सूफी हो, चाहे वो विजयनगर हो, विजयनगर हो और चाहे आप वहां पर मुगल हो। टॉपिक आपने सुना होगा जिसका नाम है मराठे। तो मराठे को चाहे हम मुगलों के साथ पढ़ लें संबंधों को देखते हुए, या फिर अंग्रेजों के साथ पढ़ लें, दरअसल ये मिडवल यानी मध्यकालीन और आधुनिक दोनों में हम इसको पढ़ते हैं, ठीक है ना। तो ये कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक है जहां से प्रश्न बन सकते हैं। तो इन प्रश्नों के हम फॉर्मेट की बात कर रहे हैं और एक बेहतरीन सटीक आंसर की बात कर रहे हैं। तो हम सबसे पहले बात कर रहे हैं दो नंबर के प्रश्न की जो बात करने वाले हैं। हमने कहा कि कुतुबुद्दीन ऐबक, पहला प्रश्न क्या था? पहला प्रश्न था कि कुतुबुद्दीन कुतुबुद्दीन ऐबक के योगदान, योगदान इसका किस क्षेत्र में पूछा है? स्थापत्य। स्थापत्य के क्षेत्र में यहां पर इसका क्या पूछ लिया है? योगदान पूछ लिया है। तो साथियों आप इस बात को जान लें कि जो स्थापत्य का मतलब क्या है, किसी निर्माण की बात कर जा रही है, किसी किसी कंस्ट्रक्शन की बात की जाती है, किसी निर्माण की बात की जाती है। अब इसने वो निर्माण किस क्षेत्र में कराया हो, चाहे मध्यकाल है, मुस्लिम काल है पूरा, तो यहां पर निर्माण चाहे इसने किसी मस्जिद का, चाहे इसने किसी मस्जिद का निर्माण कराया हो, और चाहे इसने किसी टॉम्ब यानी मकबरे का निर्माण कराया हो, चाहे इसने किसी मकबरे का निर्माण कराया हो, और या फिर किसी मीनार का निर्माण कराया हो, किसी मीनार का निर्माण कराया हो, या किसी मदरसे का निर्माण कराया हो। इस तरह से हम लोग देखते हैं, है ना। या कोई किला इसने किसी फोर्ट को निर्माण कराया है कि नहीं, किसी किले को इसने क्या, किसी किले को इसने निर्मित कराया है कि नहीं कराया है। और प्रश्न है मात्र दो नंबर का, तो हमको क्या लिखना है, डायरेक्ट पॉइंट टू पॉइंट लिख देना है। अब इसके बारे में देखो, क्या इसने मस्जिद का निर्माण कराया है कि नहीं कराया है, जैसे कुब्बतुल इस्लाम मस्जिद का इसने निर्माण कराया दिल्ली में। क्या इसने मीनार का निर्माण कराया कि नहीं कराया, कुतुब मीनार का इसने निर्माण कराया अपने गुरु बख्तियार काकी के सम्मान में, ठीक है ना। और इसने क्या एक जैसे अढ़ाई दिन का एक झोपड़ा एक हंड को बनवाया था, तो इसके समय तीन इमारतें हमें देखने को मिलती हैं। तो आप क्या लिखोगे, कुतुबुद्दीन ऐबक ने, कुतुबुद्दीन ऐबक ने, है ना, स्थापत्य के क्षेत्र में, स्थापत्य के क्षेत्र में महत्वपूर्ण में महत्वपूर्ण योगदान दिया। क्या दिया है, महत्वपूर्ण योगदान दिया, जिसमें इसने क्या बताओगे, इसने अपने सबसे पहले क्या, इसने अपने गुरु बख्तियार काकी, नाम क्या है, इसने अपने आदरणीय जो सूफी संत थे जिसको इन्होंने, इसने अपना गुरु बनाया, और उनका नाम था बख्तियार काकी। और बख्तियार काकी के सम्मान में इसने किसकी स्थापना की थी, कुतुब मीनार की स्थापना की थी। किसकी, कुतुब मीनार की नींव रखी। और इस मीनार की जो पहली स्टोरी है, फर्स्ट मंजिल का इसने क्या कराया था, निर्माण कराया था, ठीक है ना। हालांकि फिर बाद में इसे इल्तुतमिश पूरा कराता है, फिर शाह तुगलक भी उसकी एक बिल्डिंग को बनवाता है, लेकिन सबसे पहले निर्मित किसने कराया, इसी इल्तुत सॉरी कुतुबुद्दीन ऐबक ने कराया था अपने गुरु कुतुबुद्दीन यानी बख्तियार काकी के सम्मान में। पहला पॉइंट। दूसरा क्या है, दिल्ली में इसने एक और एक मस्जिद का निर्माण, इसने एक मॉस्क, एक मस्जिद, एक मस्जिद का निर्माण, इसने एक मस्जिद का निर्माण कराया था। और इस मस्जिद का नाम क्या है, कुब्बतुल इस्लाम मस्जिद, कुब्बतुल इस्लाम मस्जिद। पॉइंट टू पॉइंट लिखना है। अगर आपने ये देख लिया कि हमें लिखना कि प्रश्न की मांग क्या है, सबसे पहले आप क्या समझेंगे, पहले प्रश्न समझो कि भैया पहले हमने अगर यहां पर प्रश्न देखा कि भाई प्रश्न पूछा है कुतुबुद्दीन ऐबक, ऐबक अंडरलाइन करेंगे। फिर क्या पूछा है, योगदान कंट्रीब्यूशन अंडरलाइन करेंगे। किस क्षेत्र में, स्थापत्य के क्षेत्र में। तो भाई एक लाइन डायरेक्ट लिखेंगे, कुतुबुद्दीन ऐबक ने स्थापत्य के क्षेत्र में महत्वपूर्ण कंट्रीब्यूशन दिया है, जैसे इसने अपने गुरु बख्तियार काकी के सम्मान में कुतुब मीनार की नींव रखी है ना, उसकी स्थापना कराई। और दूसरा इसकी जो स्थापत्य के क्षेत्र में देखोगे एक मस्जिद का निर्माण कराया।
कहां पर? दिल्ली में कुतुब कुब्बतुल इस्लाम मस्जिद का इसने, तो इसने क्या किया, एक मस्जिद कुब्बतुल इस्लाम का दिल्ली में निर्माण कराया। दिल्ली में थी ये दोनों, दिल्ली में कुतुब मीनार और ये कुब्बतुल इस्लाम दिल्ली में। और तीसरा पॉइंट क्या है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा अजमेर में, अढ़ाई दिन का झोपड़ा, समझे? इस रूप में हम क्या कर सकते हैं, इसे देख सकते हैं। अब जैसे यहाँ पर जो मैंने इसका है ना, यहाँ पर सारी चीजें बताई है, एक महत्वपूर्ण योगदान दिया, कुब्बतुल इस्लाम की स्थापना, अढ़ाई दिन का झोपड़ा, और इसने सूफी संत बख्तियार काकी के सम्मान में कुतुब मीनार की नींव रखी थी। महत्वपूर्ण दो नंबर का हो गया फाइनल, और दो में दो मिलने वाले हैं आपको। देखो यहाँ पर ये क्या है, है ना, कुब्बतुल इस्लाम मस्जिद, उसके बाद अढ़ाई दिन का झोपड़ा, इसे देख लो। ये देखो कुतुब मीनार, ठीक है ना, यहाँ पर आप क्या देखोगे, कुतुब मीनार, शायद हट गया क्या, यहाँ पर कुतुब मीनार नहीं है, कोई बात नहीं, ठीक है ना। यहाँ पर क्या है, कुतुब, ये अढ़ाई दिन का झोपड़ा, यहाँ पर क्या कुब्बतुल इस्लाम, ये मस्जिद है, है ना। और यहीं पर देखो वो दिल्ली का मेहरौली प्रांगण है, यहीं पर बगल में क्या है, एक कुतुब मीनार की स्थापना, और यही वो क्या है, ये बाद की बात है, इसको जाने दो, है ना, गुप्त काल का ये लौह स्तंभ है, है ना। लेकिन मैं ये बताने का प्रयास करता हूं यहाँ पर कि इसने क्या कुब्बतुल इस्लाम मस्जिद का निर्माण कराया, इसने कुतुब मीनार का निर्माण कराया, और इसने क्या अढ़ाई दिन के झोपड़े का निर्माण कराया। आंसर फाइनल। जैसे प्रश्न पूछता है ना वही लिख दो। जैसे एक बार प्रश्न आया था, दो नंबर का एक प्रश्न था, टू मार्क्स का एक प्रश्न था, अब इसमें तीस शब्द मैंने कल कहा था, मैंने कहा पिछले लेक्चर में कहा कि भाई जो प्रश्न पूछा जा रहा है अगर तीस शब्द, तो तीस पे मत पहुंचाओ, सत्ताईस अट्ठाईस पे समेट दो उसको। अगर साठ शब्द पूछे जा रहे हैं, पचपन सत्तावन समेट दो उसको। सौ शब्द पूछे पूछे जा रहे हैं तो नब्बे बानवे शब्द में उसे क्या कर दो, फाइनल करो, ठीक है ना। और वो कर कब पाओगे, जब आपकी प्रैक्टिस होगी। जैसे एक लास्ट टाइम एक प्रश्न पूछा था कि इल्तुतमिश, दो नंबर का प्रश्न था, इल्तुतमिश के द्वारा जो स्थापित किया गया था ना चालीसा दल, चालीसा दल की चर्चा, ये प्रश्न पूछा था आपका, ये दो नंबर में प्रश्न था, चालीसा दल की चर्चा कीजिए। क्या पूछा था, चालीसा दल की चर्चा कीजिए। तो दो नंबर में लिखना था चालीसा दल। अब आप जानते हो, है ना, अब इतना सा चालीसा दल की चर्चा कीजिए। अब एक बात बताओ, प्रश्न आपने देखा चालीसा दल, और आप दिल्ली सल्तनत में इल्तुतमिश पढ़े थे, तो आप क्या बताओगे, इसकी स्थापना बताओ पहले, इसकी स्थापना किसने की थी, इल्तुत। पॉइंट टू पॉइंट जो पूछा है वही लिखना है, इस बात को ध्यान रख, एक्स्ट्रा मटेरियल कुछ नहीं लिखना है। इसकी स्थापना किसने की, इल्तुतमिश ने की। किनको मिलाकर की थी, तो चालीस तुर्क सरदारों को मिलाकर की थी, सरदारों को मिलाकर की थी और इसी कारण से इसे तुर्काने चहलगानी कहा जाता था। इन 40 तुर्क सरदारों को मिलाकर की, इसी कारण से इसे तुर्कान ए चहलगानी कहा जाता है, कहा जाता है। कहानी समझे, कहा जाता है। इतना पॉइंट क्लियर है। क्यों किया था, एक लाइन और ऐड कर दो कि भाई इसकी स्थापना क्यों की, शासन प्रशासन को, शासन प्रशासन को मजबूत बनाने के लिए, शासन प्रशासन को मजबूत बनाने के लिए। और अंतिम लाइन लिख दो कि भाई इसका जो समापन किया था, इसका समापन किसने किया था, बलबन ने किया था। आंसर हो गया। अब मैंने कहा दो नंबर का प्रश्न में कम से कम तीन पॉइंट, अधिक से अधिक चार पॉइंट आप मेंशन कर दें। और मैंने यहां पर आपको यह बताया तुर्काने चहलगानी के बारे में कि भाई इसकी स्थापना इल्तुतमिश ने 40 तुर्क सरदारों को मिला के की, पहली लाइन खत्म। और इस कारण इसे तुर्काने चहलगानी कहा जाता है, खत्म। क्यों? शासन प्रशासन को मजबूत बनाने के लिए, एक स्थायी शासन प्रशासन की नींव रखने के लिए। और दूसरा क्या, इसका समापन, अंतिम पॉइंट क्या लिखेंगे, यह निरंकुश होता जा रहा था तो इसकी, इसको समाप्त किसने कर दिया था, एबोलिश बलबन ने से फिनिश कर दिया। दो नंबर में कहानी क्लियर है। और ऐसे ही हो सकता है दो नंबर में एक प्रश्न और पूछ ले आपसे, दो नंबर में एक प्रश्न और पूछ ले यहीं से। कैसे? जैसे आपने इक्ता प्रणाली का नाम सुना होगा, इक्ता व्यवस्था से आप क्या समझते हो, इक्ता व्यवस्था से आप क्या समझते हो। दो नंबर में है इक्ता व्यवस्था से क्या समझते हो, तो फिर वही बताओगे इसको, इक्ता व्यवस्था क्या है, ठीक है, इसको क्यों लाया, ठीक है ना, क्या है और क्यों लाया, दो नंबर में खत्म कहानी। तो इक्ता व्यवस्था का मतलब क्या है, एक ये भूखंड होता था। इक्ता व्यवस्था क्या है, एक भूखंड है, और इसको व्यवस्थित किसने किया था, व्यवस्थित किया था इल्तुतमिश ने। इल्तुतमिश ने क्यों किया था, ताकि राज्य की आय है ना निश्चित हो सके, ठीक है ना। और इसका पहला उल्लेख सियासतनामा में मिलता है, उसको लिखने की कोई जरूरत नहीं है। आप क्या लिखो, इक्ता का तात्पर्य एक भूखंड से मध्यकाल में, और इसको व्यवस्थित दिल्ली सल्तनत में इल्तुतमिश ने किया था। और लाए क्यों थे, राज्य की आय को व्यवस्थित यानी निश्चित प्राप्त करने के लिए। और इल्तुतमिश ही वो पहला शासक है जिसने, जिसने इस दोआब के महत्व को समझा और इस दोआब से अधिक रेवेन्यू प्राप्त करने के लिए उसने इक्ता व्यवस्था को क्या किया, सिस्टमेटिक ढंग से जमा दिया। ऐसे ही अगर एक प्रश्न और बन जाए कि भाई रक्त एवं लौह की नीति से, आयरन एंड ब्लड पॉलिसी, रक्त एवं लौह की नीति से आप क्या समझते हैं? आप क्या समझते हैं? क्या समझते हैं आप? दो नंबर का प्रश्न है, केवल दो नंबर का प्रश्न। तो आपको यह बात पता होना चाहिए कि यह व्यवस्था कौन लेके आया था, यह व्यवस्था कौन लेके आया। तो आप क्या बताओगे? इसको बलबन ने क्या किया था? लागू किया था, पहला पॉइंट। और इसे क्यों लागू किया था? क्यों लागू किया था? क्योंकि बलबन आप जानते हो इल्तुतमिश का दास था, और दास एक राजा बन रहा है तो उसे राजत्व के पद को मजबूत करना था और अपने विरोधियों को क्या करना था? समाप्त करना था, ठीक है ना। तो इसने क्या किया, क्यों लेके आया? तो यह अपने, है ना, विरोधियों को, जो इसका विरोध करते थे, अपने विरोधियों को समाप्त करने के लिए, अपने विरोधियों को समाप्त करने के लिए लाया। और इसी नीति के माध्यम से इसने चालीसा दल का क्या किया था? इसी नीति के माध्यम से इसने चालीसा दल का क्या किया था? समापन किया था। प्रश्न एकदम बेहतरीन, दो नंबर का प्रश्न, तीन लाइनें, खत्म कहानी। पूछा क्या? रक्त एवं लौह की नीति से आप क्या समझते हो? तो रक्त एवं लौह की नीति कौन लेके आया? बलबन लेके आया। क्यों लेके आया? अपने विरोधियों को समाप्त करने के लिए लाया था। और इसी नीति के माध्यम से इसने क्या किया था? ठीक है ना, इसी नीति के माध्यम से क्या किया था इसने? तुर्काने चहलगानी या चालीसा दल का इसने क्या किया था? समाप्त किया था। कहानी समझ रहे हैं? दो नंबर के प्रश्न में कुछ नहीं, जो पूछा है बस, कोई एक्स्ट्रा फालतू कंटेंट आपको देना ही नहीं है। बस एक लय ताल होनी चाहिए। जब भी आप आंसर को लिखें, जब भी आप आंसर को जब भी ड्राफ्ट करें, तो एक क्या होना चाहिए? तालमेल होना चाहिए, तालमेल होना चाहिए बेहतरीन। तालमेल किसमें? पैराग्राफ में। पैराग्राफ में तालमेल होना चाहिए, पैराग्राफ में तालमेल आपका होना चाहिए। दूसरा क्या होना चाहिए? पॉइंट टू पॉइंट होना चाहिए। दो नंबर का point to point, point to point होना चाहिए, एकदम पॉइंट टू पॉइंट। जो मांगा है वही हमको लिखना है। और प्रश्न की मांग के अनुसार, है ना, प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार जो प्रश्न की मांग है वही आपको लिखना है। अभी हम टेस्ट सीरीज की बहुत ढेर सारी कॉपियां चेक कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो लोग लिख रहे हैं, टेस्ट सीरीज दे रहे हैं साथियों, तो वो लोग वो फालतू की चीजें लिख दे रहे हैं जो प्रश्न की डिमांड ही नहीं है। प्रश्न में पूछा कुछ और है और लिख कुछ और रहे हैं, समझ रहे हैं ना। वैसा आपको नहीं करना, पहले प्रश्न समझें और प्रश्न को समझने के बाद उसके आंसर को क्या करें, ड्राफ्ट करें। अगर अभी आपके पास तो टाइम है एग्जाम का, तो जब भी आप किसी प्रश्न को फॉर्मेट तैयार करें, जब भी किसी प्रश्न का फॉर्मेट आप तैयार करें तो आप क्या करें, ये आपकी कॉपी है, तो सबसे पहले उस प्रश्न को आप क्या करेंगे, पढ़ेंगे। ये आपके प्रश्न का है ना जिस पे आप आंसर लिख रहे हैं, ये आपकी कॉपी है सपोज that. तो आप जिस प्रश्न को लिख रहे हैं, जिस भी प्रश्न को लिखें, उस पर क्या करें, थोड़ा सा कीवर्ड आप पहले लिखने का प्रयास करें, उसको सोचें आप, और उसको जब सोच के लिखेंगे कि यार पूछा ये और हमको एक सीक्वेंस को फॉलो करते हुए क्रमबद्ध तरीके से हमको क्या करना है, अपना आंसर कंप्लीट करना है, तो साथियों ऐसे ही आप होगा। अब डायरेक्ट आप लिखने लगोगे और प्रैक्टिस है नहीं अच्छे से, तो आपका क्या होगा, आंसर राइटिंग पूरा खराब हो जाएगा, अर्थ का अनर्थ हो जाएगा, ठीक है ना। तो दो नंबर में कैसे लिखना है, इस तरह से लिखना है। और अगर चार नंबर के प्रश्न को अगर पूछ लिया, यहां पर क्या है, अलाउद्दीन के भू राजस्व की क्या करना है, सुधार की चर्चा करना है। तो अलाउद्दीन ने भूमि राजस्व सुधार के लिए क्या कार्य किए थे, अलाउद्दीन ने भू राजस्व, अलाउद्दीन, तो यहां पर क्या है प्रश्न हमारा, प्रश्न था ये चार नंबर में, अब हम देखने वाले हैं चार नंबर में प्रश्न क्या है, जैसे अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी के भू राजस्व, भू राजस्व रिफॉर्म है ना, लैंड रेवेन्यू, सॉरी जो लैंड रेवेन्यू सिस्टम था ना, इसमें क्या उसने रिफॉर्म किया। अलाउद्दीन खिलजी के भू राजस्व सुधार की चर्चा करें कि भैया इसने क्या रिफॉर्म किए, सुधार की चर्चा कीजिए। और ये प्रश्न था चार नंबर में, चर्चा कीजिए। और आप इस बात को जानते, अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली सल्तनत का एक योग्य शासक था, खिलजी वंश का। और इसने क्या किया, सबसे पहले इसने क्या सुधार किए, तो इसके सुधार देखेंगे आप लिखोगे, आंसर कैसे ड्राफ्ट करेंगे, आंसर ड्राफ्ट करेंगे आप कि ये अगर लाइन है आपकी, ये वाली आपकी क्या है, ये लाइनें हैं, और यहां पर आपको साठ शब्द लिखने हैं, और मैंने कहा है साठ शब्द आपको नहीं लिखने हैं, आपको सत्तावन छप्पन शब्दों में क्या करना है, कहानी फिनिश करनी है। तो आप क्या करोगे, अलाउद्दीन खिलजी ने, अलाउद्दीन खिलजी ने भू राजस्व के क्षेत्र में महत्वपूर्ण सुधार किए, जिसमें इसने, जिसमें इसने, जिसमें इसने सबसे पहले क्या किया, अब क्रमबद्ध तरीके से देखें कि सबसे पहले इसने क्या क्या कार्य कर रहा है ये। तो सबसे पहले इसने क्या किया, भूमि की माप जोख कराई। इसने क्या कराया, भूमि की, सबसे पहले इसने भूमि की माप जोख कराई, भूमि को माप जोख कराया कि भूमि की पहले पता करो कितनी भूमि ऐसी है जो उपजाऊ है, कितनी भूमि ऐसी है जो खराब है, कितनी भूमि ऐसी है जहां से साल में दो फसलें हो रही हैं या तीन फसलें हो रही हैं, और पूरी तरह से बंजर जमीन कौन सी। तो इसने क्या किया, भूमि की माप जोख कराई सबसे पहले, ठीक है ना। और इसने क्या किया, एक प्रणाली चलाई थी मसाहत। इसने मसाहत प्रणाली के माध्यम से, है ना, माप जोख कराता है। और ये सबसे पहला शासक था दिल्ली सल्तनत का जिसने 50% टैक्स को क्या किया था, कलेक्ट किया था। 50% कर इसने क्या किया था, वसूला था।
ठीक है ना। इसने कितना कर वसूला? इसने पचास प्रतिशत टैक्स वसूल किया। इसके अलावा इसने क्या किया, कुछ और टैक्स लगाए थे, चरी एवं घरी टैक्स लगाया। पॉइंट टू पॉइंट जो पूछा वही लिखना है, हमें नहीं बताना है कि ये योग्य शासक था खिलजी वंश में, अपने चाचा की अपने ससुर की हत्या करके क्या बना था ये शासक बना, कुछ नहीं। इसने दक्षिण भारत को जीता, मध्यकालीन भारत का समुद्रगुप्त कहा जाता, कुछ नहीं उनका मतलब है। इसने सैन्य सुधार किए तो कोई मतलब नहीं है। इसने बाजार व्यवस्था सुधार की, कोई मतलब नहीं उनका। यहाँ पूछा है केवल भू राजस्व, केवल लैंड रेवेन्यू से यहाँ पर प्रश्न है, है ना। भू राजस्व, भू राजस्व यहाँ सुधार से संबंध प्रश्न है, तो हमें वही लिखना है। सबसे पहले इसने क्या किया, भूमि की मापजोख कराई, मसाहत प्रणाली के माध्यम से इसने पचास परसेंट कर को वसूल किया, और इसने चरी घरी टैक्स भी लगाए थे। चरी घरी मतलब चरी मतलब जो, जो दुधारू पशु थे, दुधारू पशुओं पर इसने, दुधारू पशुओं पर इसने क्या लिया, किया टैक्स लिया चरी, और घरी जो हाउस टैक्स जिसे वर्तमान में बोलते हैं, तो घरी कर घरों पर इसने क्या किया, इसने घरों पर भी क्या किया था, टैक्स वसूला। इसके बाद इसने क्या किया, तो पॉइंट लिखेंगे हम, नेक्स्ट पॉइंट लिखेंगे कि इसने क्या किया था, इसने अधिकतम भूमि को, जो भूमि उस टाइम लोगों को, जमींदारों को जो दी गई थी, गांव के खूत मुकदमों को दी गई थी, तो इसने क्या किया, अधिकतम जमीन को, अधिकतम इसने जमीन को खालसा में तब्दील किया। ये इसका बहुत बड़ा सुधार था, खालसा में इसने अधिकतम जमीन को किसमें, खालसा में परिवर्तित किया, चेंज कर दिया, किसमें परिवर्तित कर दिया, खालसा में। अब आप पढ़े होंगे तो आपको याद होगा खालसा क्या है, खालसा होता है सरकारी भूमि। खालसा क्या है, सरकारी भूमि है खालसा। खालसा क्या है, सरकारी भूमि है। तो इसने क्या किया, इसने अधिकतम जमीन को खालसा भूमि में परिवर्तन कर दिया। इससे क्या होगा, जो खालसा है वो राज्य की भूमि है, और इस भूमि पर जो भी उत्पादन होगा वो किसका होगा, राज्य का होगा। कहानी समझे? तो यहां पर क्या है, अधिकतम जमीन को इसने खालसा भूमि में परिवर्तित किया, और इसने क्या किए, जो खूत जो मुकद्दम थे, जो टैक्स वसूल किया करते थे क्षेत्रीय स्तर पर, ग्रामीण स्तर पर, तो इन मुकद्दमों के, खूत और मुकद्दम, इनके अधिकार, इनके जो अधिकार थे, इनके अधिकारों को इसने क्या कर दिया, समाप्त कर दिया। खूत और मुकद्दम के अधिकारों को इसने क्या कर दिया, समाप्त कर दिया। उसके बाद देखोगे जो अमीर थे, अमीर वर्ग के लोग थे, अमीर वर्ग पर भी इसने क्या कर दिया, अमीर वर्ग, जमींदार वर्ग, ठीक है ना, तो इन पर भी क्या लगा दिया इसने, इन पर भी इसने अंकुश लगा दिया, इनको पर भी इसने क्या कर दिया, कंट्रोल स्थापित कर दिया। और इस तरह से इसने इस माध्यम से ये रिफॉर्म करने के बाद इसने क्या किया, अत्यधिक इसने क्या किया, टैक्स को प्राप्त किया, और इससे क्या हुई, राज्य की आय में आय में क्या हुई भैया? वृद्धि हुई। आपको कुछ नहीं लिखना, जो पूछा है सिर्फ वही लिखना, इधर उधर की कोई कहानी नहीं लिखना, आपको इस बात को ध्यान रखना। और जो मेरे साथी इस वीडियो को देखेंगे, जब भी उन्हें दिक्कत लगे कि भाई मुझे किस तरह से फेस टू फेस आके बात करना है, पूछना है किसी भी इतिहास के मुद्दे पर या इंडियन जीएस पर, तो आप हमारी संस्था है ना कंपटीशन Community परिवार में यहाँ पर मंगला चौक बिलासपुर आ सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमने देखा चार नंबर के प्रश्न को कि अलाउद्दीन खिलजी के भू राजस्व की चर्चा करो, तो हमने कहा चार पांच पॉइंट आपको याद होने चाहिए। सबसे पहले भूमि की माप जोख कराई मसाहत प्रणाली के माध्यम से, पचास परसेंट टैक्स वसूल करने वाला पहला शासक था। इसके अलावा इसने चरी घरी कर लगा दिया। उसके बाद यहाँ पर अधिक जमीन को खालसा भूमि में इसने क्या किया, परिवर्तन किया। खूत मुकदमों के है ना अधिकारों को इसने क्या कर लिया, वापस ले लिया। और इससे क्या हुई, टैक्स में बढ़ोतरी हुई और राज्य की आय को क्या हुई, जबरदस्त बेनिफिट यहाँ पर हो रहा। आप यहाँ पर देख सकते हो सभी अधिकारियों इनके अधिकार वापस ले दिए, खूत के मुकदम के। यहाँ पर आप देखोगे इनके सबको विड्रॉ कर लिया, पचास परसेंट टैक्स वसूल कर लिया, है ना। अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया, वास्तविक भूमि पर क्या किया था, एक्चुअल जो है एक्चुअल इसकी आय होती थी, वास्तविक इसने क्या किया, रेवेन्यू को वसूल किया। जितना जिस भूमि पर उत्पादन हो रहा है उसी के आधार पर इसने क्या किया था, रेवेन्यू को वसूल किया था, ठीक है ना। तो ये हमने देखा चार नंबर का प्रश्न, ठीक है ना, चार नंबर का प्रश्न देखा। अब एक प्रश्न और देखते हैं हम, आठ नंबर का प्रश्न। आठ नंबर का प्रश्न ये है कि इल्तुतमिश को दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। जैसे ही हमने कहा कि प्रश्न की डिमांड क्या है, प्रश्न की डिमांड क्या है, प्रश्न पहले देखो कितने नंबर में है, आठ नंबर का प्रश्न है और सौ शब्द लिखने हैं इसमें, सौ शब्द क्या करने हैं हमें इसमें लिखने हैं। और यहां प्रश्न क्या है, प्रश्न है इल्तुतमिश को दिल्ली सल्तनत का, समझते चलना, इल्तुतमिश को, इल्तुतमिश को दिल्ली सल्तनत का रियल फाउंडर कहा जाता है। तो वास्तविक संस्थापक कहां का, दिल्ली सल्तनत का, किसे कहा जाता है, इल्तुतमिश का कहा जाता है। प्रश्न यही पूछा है, ठीक है ना। तो यहां पर हम कैसे ड्राफ्ट करेंगे, इसका हम आंसर लिखेंगे कि इल्तुतमिश ने दिल्ली सल्तनत को जब स्टेब्लिश किया, मतलब वास्तविक संस्थापक के रूप में, तो उसके कुछ कार्य थे। इल्तुतमिश के क्या थे, कुछ कार्य किए होंगे उसने, और उन कार्यों के माध्यम से ही इसे दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक कहा गया है। तो वो कौन से कार्य थे और इसके सामने वो कौन सी चुनौतियां थी, ठीक है ना। जब चुनौतियां होंगी, यहां पर कुछ चैलेंज थे इसके सामने, कुछ चुनौतियां थी, और उन चुनौतियों से निपटने के लिए इसने क्या किए, कुछ कार्य किए। तो वो कौन से कार्य किए जो इसको एक वास्तविक शासक के रूप में स्थापित करते हैं, प्रश्न आठ नंबर का है। तो इसमें कम से कम सात आठ पॉइंट आपको याद होने चाहिए, ठीक है ना। तो यहां पर हमने क्या कहा कि दिल्ली सल्तनत का वास्तविक सुल्तान किसे कहा जाता है, इल्तुतमिश को। तो हमने कहा इल्तुतमिश के समक्ष कुछ चुनौतियां रही होंगी और उन चुनौतियों से निपटने के लिए क्या किया, कार्य किए। अब देखो थोड़ा सा, अगर आप समझ पाए तो। अब यहां पर कौन है, इल्तुतमिश।
इल्तुतमिश, इल्तुतमिश ये है। और इसके समक्ष जब ये राजा बनता है, आप जानते हो कि 1211 ईस्वी में ये क्या बनेगा, ये राजा बना ये, और बारह सौ ये छत्तीस तक, 1236 तक क्या रहता है, इसका टाइम पीरियड है ये, है ना, ईस्वी तक। तो जब ये राजा बना था, क्योंकि आप जानते हो दिल्ली सल्तनत की जब स्थापना हुई तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने भाई स्थापना की, और 1206 में स्थापना करता है, 1210 में उसकी मृत्यु हो जाती है। और जब 1210 में उसकी मृत्यु हो जाती है तो मात्र चार साढ़े चार पांच वर्ष का उसने क्या किया, शासन किया। और चार पांच वर्ष में क्या ही महत्वपूर्ण वो काम कर सकता है, कैसे वो राज्य को मजबूत बना सकता है। तो जब कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु होती है उसके बाद ये राजा बनता है, और राजा बनते के समय इसके समय बहुत ढेर सारी चुनौतियां थी। तो इसके समक्ष जो क्या थी, पहले चुनौतियां समझो, आंसर अपने आप लिख लोगे। समक्ष इसके समय क्या है, चुनौतियां। इसके समक्ष चुनौतियां क्या थी, सबसे पहले क्या है, राज्य को आंतरिक चुनौतियां थी। चुनौतियां दो तरह से थी, एक आंतरिक एक बाह्य। पूरी तरह से हम लोग ड्राफ्ट कर ही लेते हैं इसे। चुनौती क्या है, एक आंतरिक चुनौती, आंतरिक चुनौती है और एक चुनौती है बाह्य। समझना, एक आंतरिक चुनौती और एक चुनौती है बाह्य। तो आंतरिक चुनौती क्या है, एक तो राज्य मजबूत नहीं, राज्य क्या है, कमजोर है। राजनैतिक रूप से, राजनैतिक रूप से क्या है, कमजोर है। अभी क्या कमजोर है, दिल्ली सल्तनत राजनैतिक रूप से क्या है, अभी कमजोर है। इसके साथ ही क्षेत्रीय राजाओं की चुनौती होगी कि नहीं होगी, क्षेत्रीय राजाओं की चुनौती होगी, क्षेत्रीय राजाओं की चुनौती है यहां पर, राजपूत राजाओं की यहां पर चुनौती है। इसी के साथ और क्या चुनौती होगी यहां पर आंतरिक चुनौती में, तीसरी चुनौती और आप देखोगे यहां पर कि राज्य की आय का कोई निश्चित साधन नहीं है, आय का कोई, आय का निश्चित साधन नहीं है, राज्य की अर्थव्यवस्था भी खराब है। और क्या चुनौती होगी, राज्य का राजनीतिक ढांचा भी कमजोर है, राज्य का राजनीतिक स्ट्रक्चर जो ढांचा है ये भी कमजोर है, राज्य का स्ट्रक्चर भी कमजोर, राज्य जो ढांचा है वो भी बहुत कमजोर है। इसके अलावा यहां पर कमजोर है मतलब स्थायी शासन प्रशासन का अभाव देखने को मिलता है। जो स्थायी जो शासन प्रशासन है इसका क्या है, अभाव देखने को मिलता है, अभाव।
अभाव देखने को मिलता है। और इसके साथ स्थायी जो मुद्रा प्रणाली है, मुद्रा प्रणाली है, इसका भी यहाँ पर कमी देखने को मिलती है, सिस्टमेटिक ढंग से इसे लागू नहीं किया गया अभी। और इसके साथ इनकी जो राजधानी है, राजधानी है वो भी सुरक्षित जगह नहीं है। चुनौती समझना, राजधानी भी सुरक्षित स्थान पर नहीं है, स्थान पर नहीं है। कहां पर है इसकी राजधानी? तो उस टाइम लाहौर थी। तो ऐसे में किसी भी राज्य की सबसे जरूरत, पहली जरूरत क्या होती है? उस राज्य की राजधानी को क्या करना, सुरक्षित रखना। जैसे मगध का एक प्रश्न पूछा था, मगध के उदय के भौतिक कारणों की चर्चा करो। और जब मगध के उदय के भौतिक कारणों की चर्चा में एक पॉइंट आता है कि मगध की दोनों राजधानियां सुरक्षित थी, याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है? हाँ, तो मगध की दोनों राजधानियां सुरक्षित थी, मतलब जो राजगृह था उसके बारे में आपने लिखा होगा कि राजगृह पांच पहाड़ियों से घिरा हुआ था। जब आपने मगध के बारे में लिखा होगा आपने, ठीक है ना, जब आपने किसके मगध से जो प्रश्न पूछा था आठ नंबर में कि मगध के उदय के भौतिक कारण, तो हमने एक पॉइंट यहां पर बताया था क्लास में भी और आपको भी बता दे रहा हूं कि यहां की जो राजधानी थी वो राजधानी, दोनों राजधानी यहां की कैसी थी, सुरक्षित थी। तो पहली राजधानी क्या है, राजगृह। और राजगृह को चारों तरफ से पांच पहाड़ियों से इसे क्या किया गया था, कवर किया गया था। और इसी तरह यहां पर एक दूसरी राजधानी थी पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र। और पाटलिपुत्र को आपको पता होगा, आपके प्रीलिम्स में भी प्रश्न पूछा था कि पाटलिपुत्र कहां पर अवस्थित है, तो आप इधर देखोगे ये गंगा और ये सोन, तो उत्तर में गंगा और पश्चिम में सोन नदियों के पास अवस्थित था संगम पर। तो उदयन ने जिस नगर की स्थापना की वो भी एक सुरक्षित अभेद किला था। तो यहां पर हम किसकी बात कर रहे हैं, इनकी राजधानी भी सुरक्षित स्थान पर नहीं थी। सबसे जरूरी होती है एक राज्य की राजधानी को सुरक्षित रखना। अगर कोई राजा अपने राज्य को लंबे समय तक करना चाहता है शासन वहां पर, तो सबसे पहली प्रायोरिटी है कि उसके राज्य की राजधानी सुरक्षित होनी चाहिए। इनकी राजधानी सुरक्षित नहीं थी, पश्चिम लाहौर में थी, पाकिस्तान, ठीक है। और उस टाइम आप जान ही रहे हो मंगोलों के आक्रमण, गौरी के अन्य दास जो थे, जिसे हम बाह्य चुनौती में दिखाएंगे, इल्दोज कुबाचा, ठीक है ना। तो ये क्या है, राज्य की आंतरिक चुनौतियां थी। जब मैंने कहा कि प्रश्न हमारा था कि इल्तुतमिश दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है, तो हमने कहा क्यों वास्तविक संस्थापक कहा जाता है, इसने कुछ कार्य किए होंगे। तो भाई कार्य क्यों किए होंगे, क्योंकि चुनौतियां होंगी। और वो कौन सी चुनौतियां थी, मैंने दो तरह से कहा। मैंने कहा कि इसके समक्ष चुनौतियां आंतरिक चुनौती और बाह्य चुनौती थी। ये प्रश्न का भाग नहीं है, आंसर का भाग नहीं, ये पृष्ठभूमि है आपकी, ठीक है ना, ताकि आप इन परिस्थितियों को समझने के बाद एक बेहतरीन आंसर लिख सको। इसकी राजनीतिक रूप से कमजोर था, क्षेत्रीय राजाओं की चुनौती थी, उसके बाद आय का निश्चित साधन नहीं था, राज्य का राजनीतिक ढांचा कमजोर था, मुद्रा प्रणाली का क्या था, विकास नहीं था, राजधानी सुरक्षित स्थान पर नहीं थी।
समझ रहे हैं ना? तो इतनी ढेर सारी इसके सामने आंतरिक चुनौतियां थी, और फिर इसके सामने क्या आएंगी? कुछ बाह्य चुनौतियां। बाह्य चुनौती, बाह्य चुनौती कौन सी थी इसके सामने? तो पहली चुनौती आप देखोगे जो गौरी के अन्य दास थे, जैसे नाम सुना होगा आपने कुबाचा, आपने नाम सुना होगा इल्दोज। इनकी भी नजरें, इल्दोज जो है इनकी भी नजरें कहां थी? इनकी भी नजरें दिल्ली सल्तनत पर थी। ये भी चाहते थे कि हम कहां करें, दिल्ली पर आके राज्य करें। क्यों चाहते थे? क्योंकि भारत कितना संपन्न देश है, आप इस बात को समझते हो कि जहां पर इतना बेहतरीन जाल हो नदियों का, जैसे इधर ये सिंध नदी, सिंध की साइड झेलम, चिनाब, रावी, सतलज और यहाँ पर ये ब्यास नदी, इस तरह से यहाँ आप देखोगे ये स्ट्रक्चर नजर आता है आपको। इधर गंगा, यमुना है ना, कोसी, गंडक, घाघरा, रामगंगा, चंबल है ना, चंबल, इस तरह से सोन, इधर ब्रह्मपुत्रा नदी आ रही, उसकी सहायक नदियां, इधर यानी राजस्थान में लूनी, इधर साबरमती, नर्मदा, तापी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, महानदी। भारत में इतना संपन्न अगर जहां क्षेत्र हो नदियों का, तो वहां क्यों नहीं सोना बरसेगा? जिसकी जिसकी हिफाजत उत्तर में हिमालय जैसा प्रहरी कर रहा हो, और जिसके तरफ एक तरफ अरब सागर, दूसरी तरफ बंगाल की खाड़ी और एक तरफ हिंद महासागर हो, वहां संपन्नता क्यों नहीं होगी? वहां क्यों सोना नहीं बरसेगा? और इसीलिए तो कहा जाता है कि मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती। तो यहाँ की संपन्नता थी, यहाँ की टोपोग्राफी इतनी बेहतरीन थी, है ना। तो कुल इल्दोज और कुबाचा ये दोनों नजरें गड़ाए हुए थे ससुरे कि हम भी क्या करेंगे, भारत पर क्या करेंगे, राज्य करेंगे। तो एक विदेशी चुनौती, बाह्य चुनौती इल्दोज कुबाचा की थी, और दूसरी चुनौती थी मंगोल। इस टाइम मंगोल सर उठा रहे थे। तो मंगोल भी क्या, मंगोलों की चुनौती से बचने के लिए इल्तुतमिश ने क्या कार्य किए? अब ये इसके सामने क्या थी, चुनौती थी। अब इन चुनौतियों से जो निपटने के लिए कार्य करेगा वही कार्य इसको क्या बनाते हैं, महान बनाते हैं, और वही कार्य इसको एक वास्तविक सुल्तान के रूप में स्थापित करते हैं, ठीक है ना। तो इसके कार्य क्या थे, इसके क्या कार्य किए, इसका जो इसे वास्तविक शासक कहा गया। तो पहला कार्य इसने क्या किया, जो खलीफा थे, जो खलीफा थे तो खलीफा से इसने सुल्तान की, सुल्तान की उपाधि धारण की, सुल्तान की उपाधि या पदवी, टाइटल, पदवी ग्रहण की इसने। पहला पॉइंट ग्रहण की, सुल्तान की इसने क्या कर ली, पदवी ग्रहण कर ली। उसके बाद इसने अपनी राजधानी को सुरक्षित किया। राजधानी को इसने, इसने राजधानी को सुरक्षित कहां किया, ये लाहौर से दिल्ली ले आया, लाहौर से दिल्ली लाया, दिल्ली को बनाया। सारे कार्य क्या करेगा ये? जो इसे महान बनाएंगे और जो वास्तविक शासक को करने चाहिए वही ये कार्य करता है। दो कार्य किए इसने। अब उसके बाद ये क्या करेगा? सबसे पहले राज्य का ये प्रशासन मजबूत करेगा। तो प्रशासन के लिए इसने क्या किया? सबसे पहले चालीसा दल का गठन किया। चालीसा इसने दल का गठन किया, चालीसा दल का गठन किया। और आपको मैं बता चुका था दो नंबर के प्रश्न में चालीसा दल क्या था? चालीस तुर्क सरदारों का समूह था ये, जिसे तुर्कानी चहलगानी के नाम से भी जाना जाता है। और इनको इसने कहां पर लगाया? इसने इनको इक्ताओं में लगाया। इक्ताओं में यानी कानून व्यवस्था के लिए, लॉ एंड ऑर्डर, कानून व्यवस्था को मजबूत करने के लिए, टैक्स को वसूल करने के लिए, शांतिपूर्ण वातावरण के लिए, कानून व्यवस्था शांतिपूर्ण एटमॉस्फेयर के लिए, इक्ताओं से टैक्स वसूलने के लिए, राज्य की देखरेख करने के लिए। तो इसने सबसे पहले प्रशासनिक रूप से क्या किया? इसने राज्य को मजबूत किया। अब प्रशासन स्थापित कर रहा है मजबूत, तो इसके लिए क्या होनी चाहिए? राज्य की एक निश्चित आय होनी चाहिए। तो फिर ये आर्थिक रूप में क्या करता है? आर्थिक क्षेत्र में, आर्थिक क्षेत्र में ये क्या करता है? आर्थिक क्षेत्र में ये करता है, सबसे पहले इक्ता को व्यवस्थित करता है। ये इक्ताओं को व्यवस्थित, इक्ताओं को इसने क्या किया? व्यवस्थित किया। समझते चलना, इक्ताओं को इसने क्या किया? व्यवस्थित किया। और दोआब के महत्व को समझा इसने। जो दोआब होता है, दोआब मतलब दो नदियों के बीच का क्षेत्र, उपजाऊ क्षेत्र, जहां पर आप जानते हो एलोवियल सॉइल होती है। तो दोआब के महत्व को समझकर, महत्व को समझकर इसने क्या किया? वहां पर टैक्स वसूला, सुधार किए कुछ। तो आर्थिक क्षेत्र में, और आर्थिक क्षेत्र में क्या हुआ? इसने कुछ सिक्के चलाए, इसने कुछ सिक्के, कुछ कॉइन चलाए। अब सिक्के में जैसे जीतल और इसने टंका, तांबे का जीतल, तांबे का जीतल और टंका किसका था? चांदी का। मुद्रा प्रणाली का विकास किया और इस मुद्रा प्रणाली के विकास से सिक्कों को जब इसने चलाया, तांबे का जीतल, तांबे का जीतल और चांदी का टंका जब इसने सिक्के चलाए, तो इससे क्या हुआ? इससे व्यापार को बढ़ावा मिला, व्यापार को बढ़ावा मिला।
व्यापार को क्या मिला? बढ़ावा मिला। समझते चलना, आर्थिक क्षेत्र में इसने किया, प्रशासन के क्षेत्र में इसने ये सारे कार्य किए, सामाजिक क्षेत्र में ये क्या करेगा? सामाजिक क्षेत्र में ये, जैसे सामाजिक क्षेत्र में क्या करेगा, समाज के क्षेत्र में इसने जो भारतीय जो लोग थे, जो भारतीय लोग हैं, भारत में अधिकतम हिंदू समाज के लोग रह रहे थे, हिंदू रिलीजन को मानने वाले, तो भारतीय लोगों के, है ना, निजी धर्म में इसने कोई हस्तक्षेप नहीं किया, निजी धर्म में हस्तक्षेप नहीं किया। और इसने कैसे जो टैक्स वसूला वो शरीयत के अनुसार, शरीयत के अनुसार, ठीक है ना, शरीयत के अनुसार। और जब ये बताओ सामाजिक क्षेत्र में व्यक्तिगत लोगों, जो आम लोग हैं जनजीवन के, उनके निजी जीवन में इंटरफेयर नहीं करे किया, तो वो उनको क्या दिक्कत है, उनको एकदम पीसफुल एटमॉस्फेयर दे रहा है। अब ये सारी चीजें क्या होंगी? ये सारी चीजें थर्ड नगरीकरण, अर्बनाइजेशन, नगरीकरण, तृतीय नगरीकरण को बढ़ावा मिला। इससे व्यापार वाणिज्य होने लगा, लंबी दूरी का व्यापार होने लगा, तो ये सब क्या होंगे? शांतिपूर्ण वातावरण है, तो वहां पर क्या होता है? अर्बनाइजेशन का यहाँ पर क्या होगा? वृद्धि होगा इसके शासनकाल में। और कहते हैं कि तृतीय नगरीकरण कब हुई? इल्तुतमिश के समय से हुई, ठीक है। उसके बाद इसने क्या किया, जो क्षेत्रीय राजा थे, क्षेत्रीय जो राजा थे जो नहीं मान रहे थे, तो इसने क्या किया, उनको, उनकी चुनौती को क्या किया इसने, उनकी चुनौती को समाप्त किया। जैसे एक एग्जाम्पल, जैसे इसने बंगाल को जीता, इसने बंगाल को जीता, इसने कहां पर ग्वालियर जीता, ग्वालियर अभियान किया इसने, ठीक है ना, ग्वालियर पर अभियान किया। ये सारी चीजें क्या हैं? ये सारी चीजें इल्तुतमिश को एक वास्तविक संस्थापक के रूप में दिखा रही हैं। उसके बाद इसने बाह्य चुनौती, बाह्य चुनौती को कैसे, तो इसने क्या किया, बाह्य चुनौती से निपटने के लिए इसने जैसे तराइन का, तराइन का जो तृतीय युद्ध था, थर्ड बैटल ऑफ तराइन जो है 1215 ईस्वी में, तो इसमें जिसने कुबाचा, इल्दोज को और कुबाचा एक के बाद एक दोनों की चुनौती क्या कर दी, दोनों की चुनौती को इसने क्या कर दिया, समाप्त कर दिया। अब पहली चुनौती समाप्त होगी, उसके बाद आती है मंगोल चुनौती। मंगोल चुनौती को इसने कैसे समाप्त किया, तो मंगोल चुनौती को इसने क्या किया, दरअसल पश्चिम का एक शासक था, नाम था उसका जलालुद्दीन मकबरनी। क्या नाम था उसका?
जलालुद्दीन मगवर्नी। और जलालुद्दीन जो मगवर्नी है वो यहां पर बेचारा अपनी जान बचा के भाग रहा था। क्यों? क्योंकि इसके पीछे मंगोल शासक लगे पड़े थे, वो इसका पीछा कर रहे हैं और ये बेचारा भागते भागते भारत की टेरिटरी में आ चुका। और ये इल्तुतमिश से क्या मांगी इसने? इल्तुतमिश से इसने क्या मांगी? इसने शरण मांगी। और इल्तुतमिश ने दूरदर्शिता का परिचय दिया था और इल्तुतमिश ने दूरदर्शिता का परिचय देते हुए जलालुद्दीन मगवर्नी को शरण नहीं दी। और जलालुद्दीन मगवर्नी को जब शरण नहीं दी तो जलालुद्दीन मगवर्नी बेचारा वापस हो गया सिंध क्षेत्र से और इल्तुतमिश एक बड़ी चुनौती से बचा, क्योंकि इल्तुतमिश जानता था जो मंगोल हैं बहुत खूंखार हैं और अगर हमने इनके किसी विद्रोहियों को शरण दी तो ये हमारे बनते हुए राज्य को, जो अंकुरित हो रहा है, जो पुष्पित पल्लवित हो रहा है अभी राज्य, उसको पूरी तरह ये टिड्डियों की तरह बर्बाद कर देंगे। तो यहां पर इल्तुतमिश ने अपनी दूरदर्शिता का परिचय देते हुए बाह्य चुनौतियों से क्या किया, एकदम दिल्ली को सुरक्षित रखा। और इस आधार पर इसे, इस आधार पर इसे है ना क्या कहा जाता है, वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। इसने कुछ और कार्य भी किए, इसके कुछ अन्य कार्य भी थे जो जैसे स्थापत्य के क्षेत्र में, तो इसने स्थापत्य और कला के संरक्षक दिया, इसने स्थापत्य एवं कला का इसने संरक्षण किया, स्थापत्य एवं कला का संरक्षण किया। और आप जानते हो इसने क्या किया, इसने जो कुतुब मीनार है, कुतुब मीनार है, इसकी दूसरी और तीसरी मंजिल का इसने निर्माण कराया। जब किसी राज्य में इस शांति व्यवस्था होती है तो वहां पर कंस्ट्रक्शन चलता है, स्थापत्य के काम होते हैं, कला के क्षेत्र में काम होता है। इसने शिक्षा के क्षेत्र में इसने मदरसा, मदरसा ए नासिरी की स्थापना की, मदरसा ए नासिरी की स्थापना की, कुतुब मीनार की स्थापना की। तो इस तरह से ये स्थापत्य के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान दे रहा है, शिक्षा के क्षेत्र में योगदान दे रहा है। और हसन निजामी नाम का जो इतिहासकार आपने सुना होगा, ठीक है ना, तो यहां पर वो इसकी तारीफ करता है। अब आपने क्या देखा, ठीक है ना, इन आधारों पर क्या आपको इल्तुतमिश दिल्ली सल्तनत का वास्तविक शासक लगा या नहीं लगा, यही सारे पॉइंट आपको क्या करने हैं, लिखना है, ठीक है ना। सबसे पहले हम किसी भी समस्या को जब लिखते हैं ना, जो भी हमारे पास प्रश्न होता है तो हम उस प्रश्न को डायरेक्ट लिखने लगते हैं। उस प्रश्न को अगर दिया है तो उस प्रश्न का कोई ना कोई कारण होगा, तभी ये कार्य है।
और इतिहास हमेशा कार्य कारण के सिद्धांत पर क्या करता है, हमेशा डिपेंड रहता है कि अगर हमारा कोई कारण है, सॉरी, अगर कोई कार्य हम कर रहे हैं, अगर हम कोई कार्य कर रहे हैं तो उसके पीछे क्या है, कोई ना कोई कारण है। तो दिल्ली सल्तनत का अगर वास्तविक सुल्तान कहा जाता है इल्तुतमिश को, तो इसके पीछे कुछ न कुछ कारण रहे होंगे, और जब कारण रहे होंगे तो वहां चुनौतियां और कुछ कार्य निकल के आएंगे। इस बात को ध्यान रखना। तो मेरे प्यारे साथियों, जो आज हमने जो बात की, दो नंबर, चार नंबर और आठ नंबर के बारे में हमने प्रश्न पूछे और इसको डिस्कस करने की हमने यहाँ प्रयास किया है। आई होप मेरे प्यारे साथियों आपको ये सेशन पसंद आएगा। आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और आप जरूर हमसे आके मिलें अगर किसी भी तरह की आपको पढ़ाई से संबंधित समस्या है तो। अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। Thank you, take care.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।